हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में law ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट संस्थान UIDAI अर्थात unique identification authority of India में निकली असिस्टेंट Manager Legal की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही law रिलेटेड यूजफुल वीडियोस को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, law ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट संस्थान UIDAI अर्थात unique identification authority of India, जो कि भारत सरकार के अंतर्गत आता है, यहाँ पर law ग्रेजुएट्स के लिए असिस्टेंट Manager Legal की वैकेंसीज निकली हुई हैं। मींस ये जो वैकेंसी है इसमें जो है law ग्रेजुएट्स अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बारे में थोड़ा और डिटेल से जानेंगे कि इसके नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करेंगे या फिर ऑनलाइन अप्लाई करना है तो कैसे करेंगे, सारी डिटेल्स को हम आगे जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर UIDAI की जो वैकेंसीज है असिस्टेंट Manager Legal की, उसके लिए जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है वो दिखाई दे रहा है आपकी स्क्रीन पर। तो दोस्तों, यहाँ पर देखिए, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स जितने भी हैं तो उनके लिए जो लीगल की वैकेंसीज हैं या टेक्निकल वैकेंसीज हैं उनको जो है गवर्नमेंट का एक संस्थान NISG अर्थात national institute for smart government देखता है और जितने भी एप्लीकेशंस होते हैं इसी के माध्यम से लिए जाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर देखिए NISG अर्थात national institute for smart government के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पर देखिए, वैकेंसी पोस्ट का नाम है असिस्टेंट Manager Legal UIDAI और इसकी जो जॉब पोस्टिंग होगी वो हैदराबाद पे होगी। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर आपसे जो है law डिग्री मांगी गई है, BCI approved institute या फिर यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। इसके साथ साथ मिनिमम 2 ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी कंपनी में वर्क करने का, या किसी कॉरपोरेट हाउस में, या किसी law firm में, या फिर law रिसर्च इंस्टीट्यूशन में, या फिर एज एडवोकेट वर्क करने का। लेकिन आपको जो नॉलेज है वो स्पेशली यहाँ पर देखिए ड्राफ्टिंग का जो रूल्स है और कॉन्ट्रैक्ट, दो चीज़ें इनकी मेन वर्किंग है, कॉन्ट्रैक्ट्स और ड्राफ्टिंग। अगर ये इनका अच्छा नॉलेज है तो यहाँ पर आप जो है सक्सेस हो पाएंगे, मीन्स जॉब मिलने के चांसेज आपको बहुत अच्छे रहेंगे। अब बात कर लेते हैं अगर एज लिमिट की, तो यहाँ देखिए दोस्तों कोई एज लिमिट नहीं है, किसी भी एज का कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। और ये एक कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है, 1 ईयर के लिए कॉन्ट्रैक्ट होगा। यहाँ पर आप 1 ईयर वर्क करेंगे, अगर आपका सही वर्क होता है तो आपके कॉन्ट्रैक्ट को आगे भी बढ़ाया जा सकता है, अदरवाइज समाप्त भी किया जा सकता है। मीन्स अगर एज जैसे कि मैंने बात करी, किसी भी एज के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और इस वैकेंसी के लिए जो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 11 जुलाई 2022 है। और इस कंपनी की एक प्रकार से ये लीगल वैकेंसी थी, तो आपके लिए फुल टाइम जॉब होने वाली है ये। और जैसा कि मैंने बताया स्किल्स, तो जो जो स्किल्स बताई वो आपके पास होनी चाहिए, मीन्स ये स्किल हैं तभी यहाँ पर आप जो है कुछ कर पाएंगे। सारी जो अगर बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, पूरी तरह फ्री है। तो अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले आपको एक कवरिंग लेटर तैयार करना होगा और एक CV तैयार करना होगा। तो कवरिंग लेटर और आपका जो लीगल CV है दोनों को तैयार करके आप जो है स्कैन कर लीजिए।
या फिर वर्ड में ही तैयार रखिए जिसमें कि आपके सिग्नेचर भी हों, और उनको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। तो अपलोड अप्लाई कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर जब आप आएंगे, हाँ सैलरी की और बात कर लेते हैं। तो देखिए सैलरी जहाँ पर जो है 4 लाख से 9 लाख पर एनम का है, तो मीन्स ये निर्भर करेगा आपके इंटरव्यू पे, क्योंकि यहाँ पर जो सिलेक्शन होना है वो इंटरव्यू पर आधारित है। आपका इंटरव्यू जैसा होगा उसके आधार पर आपकी सैलरी होगी। लेकिन जो मिनिमम है वो 4 लाख पर एनम है और जो मैक्सिमम है वो 9 लाख पर एनम है। तो दोस्तों यहाँ पर यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इसी पेज पे, इस पेज का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दूंगा। अब उसमें आप देखेंगे कि जहां पर आपको अप्लाई लिखा हुआ नीचे दिखाई दे रहा है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जहां पे आपको अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशंस डालनी होगी, और जैसे कि मेल आईडी है और फ़ोन नंबर, क्योंकि इसी के माध्यम से आपको बैक कॉल आएगी, तो उसे सही भरें ध्यान से और अपना रिज्यूम या सीवी उसी में अपलोड कर दें और सबमिट कर दें। सबमिट करने के बाद जो है यदि आप एलिजिबल पाए जाते हैं तो आपको जो है वहाँ से मेल आएगी, मेल में जो है आपको इंटरव्यू का टाइमिंग दिया जाएगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। यदि आप जो है इंटरव्यू में सक्सेस होते हैं तो आपको जॉब करने का चांस मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।